हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को एक बार फिर आपके अपने YouTube channel exam elite zone में। आज हम लोग इस वीडियो में cgl 2023 tier 1 के मैथ के पेपर को आज हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। ये पेपर 20 जुलाई 2023 के फोर्थ शिफ्ट का पेपर है। ये पेपर बहुत ही शानदार पेपर है। इसके हम टोटल 25 के 25 सवालों को सॉल्व करेंगे और कुछ सवाल ऐसे हैं जो काफ़ी हाई लेवल का है, तो अवश्य ही वीडियो के अंत तक अवश्य देखिएगा। देखेंगे हम लोग कैसे कुछ अच्छे अच्छे सवालों को हम ऑप्शन से भी सॉल्व कर सकते हैं। तो आप जरूर ही वीडियो के अंत तक अवश्य बने रहिएगा, क्योंकि आप सही तरीका जानेंगे एग्जाम में कैसे सॉल्व करना चाहिए। तो चलिए हम लोग वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट होगा, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को बस ही सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक भी कर दें। देखिए पहला सवाल है हमारा, एक आयत की चौड़ाई उसकी लंबाई से 2 मीटर कम है। आयत का परिमाप दिया हुआ है और आयत की लंबाई निकालना है। मगर अगर हम कहें आयत की लंबाई x है तो वृत्त कितना हो जाएगा, x माइनस टू। परिमाप का मतलब क्या होता है, two into L plus B ये होता है, मतलब टू इंटू ये कितना हो जाएगा, टू एक्स माइनस टू, इसका वैल्यू हमें दिया है सिक्सटी एट, ये कितना हो जाएगा चौंतीस, मतलब टू एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा छत्तीस, एक्स का वैल्यू कितना जाएगा आपको अट्ठारह। एक्स ही हमें निकालना है, लंबाई निकालना है, लंबाई आपको दे दिया है। क्वेश्चन नंबर दो को देखिए, सांख्यिकी का सवाल है, बहुत ही बेहतरीन सवाल है। सबसे पहले इसको आप ध्यान से पढ़िए, तालिका को ध्यान से पढ़िए, उसके बाद क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। बहुत ही बेहतरीन सवाल है। कहा गया है तालिका में चार विभाग दिया गया है, मैकेनिक, सिविल, कंप्यूटर साइंस और अप्लाइड के लिए विद्यार्थियों का प्रतिशत किस किस में कितना अप्लाई किया है उसके लिए प्रतिशत दिया हुआ है। कुल छात्रों की संख्या सभी यूनिवर्सिटी मिलाकर कितना है 2080। ये यूनिवर्सिटी दे दिया है दिल्ली, कानपुर, मुंबई, मद्रास और गुवाहाटी। सभी में विद्यार्थी की संख्या टोटल दे दिया गया है। कौन से कितने प्रतिशत छात्र कौन से स्ट्रीम को चूज करते हैं उसका प्रतिशत भी दिया गया है। क्वेश्चन में कहा गया यदि बॉम्बे में बॉम्बे आईआईटी में मतलब आईआईटी बॉम्बे में विद्यार्थी की संख्या आईआईटी मद्रास में विद्यार्थी की संख्या से 20% कम है। देखिए मद्रास ये हो गया और बॉम्बे ये हो गया, टोटल को पता है टोटल कितना छात्र है 2080। इस इस दोनों का कितना हो जाएगा संख्या, तो देखिए ये कितना होगा 430 प्लस 350 कितना होगा 400, 780, 780 प्लस 800 कितना हो जाएगा 1180। 1180 कुल छात्र हो गए। टोटल कितना है हमारे 2080, तो कितना हो जाएगा आपका 900। 900 छात्र कितना होगा मद्रास और मुंबई के मिलाकर कितना टोटल छात्र होना चाहिए 900। अब देखिए कहा गया है क्या, बॉम्बे में विद्यार्थी की संख्या आईआईटी मद्रास में विद्यार्थी की संख्या से क्या है 20% कम है। तो अगर मद्रास बम्बई में तो दोनों का रेशियो कितना हो जाएगा चार रेशियो पाँच, ये ना एक, एक, बीस परसेंट का मतलब कितना हो जाएगा एक बटे पाँच। अगर पाँच यूनिट का वैल्यू इतना दिया है तो चार यूनिट का वैल्यू निकाल सकते हैं, वो कितना हो जाएगा मुंबई का, ठीक है। तो मुंबई में कितने छात्र हो गए चार सौ हो जाएंगे, बम्बई में कितना हो जाएंगे पाँच सौ। इतना क्लियर है। देखिए कहा गया है आईआईटी बम्बई में विद्यार्थी की संख्या आईआईटी मद्रास में विद्यार्थी की संख्या से बीस प्रतिशत कम है। तो मद्रास में आपके कितने आ गए पाँच सौ, ठीक है। ये आप मद्रास में लिख लीजिए, टोटल आपके पाँच सौ छात्र हैं और बम्बई में कितने हैं चार सौ, ठीक। आगे सवाल को पढ़िए, कहा गया है।
इन दोनों महाविद्यालय में अप्लाइड विभाग में अध्ययन करने वाले विद्यार्थी की कुल संख्या, देखिए दोनों विभाग में अप्लाइड, अप्लाइड कितना है बत्तीस परसेंट और पैंतीस परसेंट, तो चार सौ बत्तीस परसेंट कितना हो जाएगा एक सौ बीस, एक सौ अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस, कुल संख्या कितना हो जाएगा प्लस पैंतीस परसेंट कितना होगा पाँच सौ, कितना हो जाएगा एक सौ पचहत्तर। आगे कहा गया है और इन दोनों, इन दो महाविद्यालय में सिविल विभाग में पढ़ने वाले विद्यार्थी की संख्या के बीच का अंतर, मतलब सिविल विभाग में जो पढ़ रहा है उसका अंतर निकालना है, तो अठारह परसेंट चार सौ कितना हो जाएगा बहत्तर माइनस बहत्तर, फिर माइनस पाँच सौ का पच्चीस परसेंट, ये कितना हो जाएगा एक सौ पच्चीस माइनस में कर लीजिए, बस यही निकालना था आपको। अब इसको आप माइनस कर लीजिए, देखिए माइनस कैसे हो जाएगा आपका, देखिए एक सौ पच्चीस एक सौ अट्ठाईस माइनस करेंगे कितना हो जाएगा आपको सिर्फ तीन बचेगा। क्लियर है। अब देखिए ये कितना हो जाएगा, ये बचेगा आपको एक सौ तीन, एक सौ पचहत्तर में से बहत्तर करेंगे तो एक सौ तीन आपको बचेगा, तो एक सौ तीन प्लस तीन कितना हो जाएगा एक सौ छह, ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर तीन को देखेंगे, कहा गया है चावल का क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य समान है। ये भी बहुत ही बेहतरीन सवाल है। देखिए इसको कहा गया चावल का क्रय मूल्य और विक्रय, विक्रय मूल्य क्या है समान है। तौलने की मशीन में खराबी के कारण क्या है विक्रेता को पंद्रह प्रतिशत का लाभ होता है, मतलब मशीन का जो वेट होगा वो गलत वेट करता है, जिस कारण से उसको पंद्रह प्रतिशत का लाभ होता है। यदि हजार ग्राम चावल का क्रय मूल्य एक्स रुपीज है, देखिए हजार ग्राम चावल का क्रय मूल्य कितना है एक्स रुपीज है। अगर हम कहें एक, एक ग्राम चावल का क्रय मूल्य कितना हो जाएगा एक्स बट्टे थाउजेंड रुपीज। ठीक, आगे देखिए कहा गया है और मशीन को बदल दिया जाता है, जो पहले मशीन पंद्रह परसेंट का लाभ दे रहा था उसको बदल दिया जाता है जो 950 के बजाय हजार ग्राम दिखाती है। देखिए तो 950 के बजाय क्या है हजार ग्राम दिखाती है, तो 950 का क्रय मूल्य कितना हो जाएगा बताइए तो आप लोग, 950 ग्राम का क्रय मूल्य कितना हो जाएगा, देखिए एक ग्राम का क्रय मूल्य अगर एक्स बट्टे वन थाउजेंड है तो नौ सौ पचास का क्रय मूल्य कितना हो जाएगा एक्स बट्टे वन थाउजेंड इंटू नौ सौ पचास। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आगे कहा गया है 950 के बजाय हजार दिखाती है तो समान लाभ प्रतिशत प्राप्त करने के लिए अब विक्रय मूल्य कितना होगा, मतलब ये अगर क्रय मूल्य है हमको क्या चाहिए पंद्रह प्रतिशत का लाभ चाहिए, तो पंद्रह प्रतिशत का लाभ चाहिए तो क्या करना पड़ेगा, इससे विक्रय मूल्य निकाल सकते हैं हम लोग, तो कितना हो जाएगा तेईस बट्टे इसको पंद्रह कर दीजिए, सॉरी तेईस बट्टे हो जाएगा बीस, पंद्रह परसेंट लाभ के लिए कितना हो जाएगा एक सौ पंद्रह बट्टे हंड्रेड मतलब तेईस बट्टे बीस। अब इसी को आप लोगों को सॉल्व करना है। देखिए एक जीरो से हो जाएगा आपका एक जीरो कैंसिल, इसको काट लीजिए उन्नीस पाँच छः, ये हो जाएगा कितना आपको दो सौ, मतलब उन्नीस गुने तीन कितना हो जाएगा उन्नीस सौ संतावन, सात उन्नीस दूनी अड़तीस पाँच तैंतालीस बट्टे कितना हो जाएगा चार सौ, मतलब फोर पॉइंट थ्री सेवन बट्टे फोर, इसको काटिए चार से चार एकम चार पॉइंट जीरो छत्तीस है नौ चौका छत्तीस एक शेषफल मतलब दो पाँच और एक्स तो आपको था ही, मतलब one point zero nine two five x यही आपको आंसर है, यही आपको विक्रय मूल्य निकालना था। क्वेश्चन नंबर चार को देखेंगे, चार में कहा गया है एक्स वाई और जेड ने चौंतीस सौ लागत का एक कार्य को पूरा किया। एक्स ने पांच दिन के लिए काम करता है, देखिए एक्स पांच दिन के लिए काम करता है, वाई क्या है वाई जो है आपके, वाई जो है सेवन डेज के लिए काम करता है, वाई जो है आपका सेवन डेज के लिए, एक्स पाँच दिन के लिए, आई कहा गया है जेड जो है दस दिन के लिए कार्य किया। यदि दैनिक मजदूरी का अनुपात दिया है चार अनुपात पाँच अनुपात तीन में, तो एक्स की राशि कितनी होगी। देखिए एक दिन के लिए क्या है चार यूनिट दे रहा है, तो पाँच दिन के लिए इसको कितना मिलेगा बीस, इसको कितना मिलेगा सॉरी पैंतीस, इसको कितना मिलेगा तीस। मतलब सिंप्लीफाई कर लिया कितना होगा, पाँच से काट लीजिए तो चार अनुपात सात अनुपात ये जाएगा आपका छः। ठीक है, अब देखिए चार अनुपात सात अनुपात छः अनुपात बटेगा। एक्स को हमको निकालना है, एक्स को चार यूनिट मिलना है, टोटल कितना देखिए सात चार ग्यारह सत्रह, सत्रह यूनिट की वैल्यू कितना दिया है, सत्रह यूनिट का वैल्यू आपको दिया है चौंतीस सौ, सॉरी चौंतीस सौ है ये, चौंतीस सौ, तो एक यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा दो सौ, तो हमको निकालना है चार, चार यूनिट वैल्यू कितना होगा आठ सौ रुपया। ऑप्शन नंबर दो आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर पाँच को देखिए, कहा गया है एक समकोण त्रिभुज में कर्ण दे दिया है, आधार दे दिया है, अगर यदि एक कोण थीटा है तो टेन थीटा का मान निकालना। टेन थीटा का वैल्यू क्या होता है, टेन थीटा इक्वल टू क्या होता है लंब बटे आधार, ये होता है लंब बटे आधार। आपको लंब निकालना है, देखिए कर्ण आधार दे दिया है तो लंब कितना हो जाएगा तीन चार पाँच का एक ट्रिपल बनता है, या फिर पाँच का स्क्वायर माइनस तीन का स्क्वायर रूट में लिखेंगे तो ये आपका आ जाएगा चार, सॉरी लंब तो हाँ लंब चार आ जाएगा, आधार आपको तीन दिया है, मतलब चार बट्टे तीन क्या होगा टेन थीटा का वैल्यू होगा। देखिए क्वेश्चन नंबर छह को कहा गया है एक परीक्षा में उत्तीर्ण प्रतिशत पैंतीस प्रतिशत है, यदि दो सौ दस अंक प्राप्त करने वाला एक छात्र चौदह अंकों से अनुत्तीर्ण हो जाता है तो परीक्षा के अधिकतम अंक क्या है। देखिए कहा गया है किसी भी परीक्षा में पास करने के लिए पैंतीस प्रतिशत अंक चाहिए, ठीक, लेकिन कहा गया एक छात्र को दो सौ दस अंक मिलते हैं लेकिन चौदह अंक से अनुत्तीर्ण हो जाते हैं, मतलब चौदह अंक से फेल हो जाते हैं। मतलब अगर इसको दो सौ दस अंक मिले, अगर चौदह अंक और मिलते तो क्या होता है बच्चा ये पास कर जाता है। पास करता मतलब कितना परसेंट होता है ये पैंतीस परसेंट के बराबर होता है, मतलब पैंतीस परसेंट इज इक्वल टू आपको कितना आ गया दो सौ चौबीस, दो सौ चौबीस हो गया। देखिए तो यहाँ से काट लिए सात पाँच पैंतीस, पाँच सॉरी सात से काट लिया सात पाँच पैंतीस, सात तिया इक्कीस, सात दूनी चौदह, मतलब पाँच परसेंट इज इक्वल टू कितना हो गया, हंड्रेड परसेंट निकालना है तो बीस से मल्टीप्लाई इधर भी कर दीजिए, बीस से इधर भी, मतलब कितना हो जाएगा आपका छह सौ चालीस। हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितना होगा छह सौ चालीस, मतलब कुल मार्क कितने हैं छह सौ चालीस। उम्मीद करते हैं आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखिए क्वेश्चन नंबर सात में कहा गया है अट्ठाईस मीटर ऊंचाई एक खंभे, जो ऊर्ध्वाधर खंभे की छाया की लंबाई दिया है नाइनटीन पॉइंट टू मीटर है, मतलब एक खंभा है जिसका ऊंचाई कितना है अट्ठाईस मीटर है, इसका जो छाया बनता है वो कितना है नाइनटीन पॉइंट टू मीटर का है। कहा गया उसी समय बावन पॉइंट टू मीटर ऊंचाई के एक अन्य खंभे की छाया की लंबाई निकालना है। देख लीजिए ये है बावन पॉइंट टू पॉइंट फाइव मीटर, इसकी छाया की ऊंचाई हमें एक्स निकालना है। तो देखिए क्या होगा, सेम समय पे है तो ये क्या हो जाएगा एंगल थीटा है, तो ये भी क्या होगा एंगल थीटा ही होगा। दोनों ट्रायंगल क्या होगा, ये दोनों ट्रायंगल क्या होगा इक्वल ट्रायंगल होगा, इक्वल होगा इसका मतलब क्या होगा दोनों के साइड के रेशियो क्या होगा इक्वल। क्यों इक्वल होगा क्योंकि देखिए थीटा थीटा दोनों का है इक्वल है, ये और ये एंगल इक्वल होगा, दो एंगल इक्वल, थर्ड एंगल भी क्या होगा इक्वल होगा, मतलब ए ए ए से क्या होगा ये सिमिलर ट्रायंगल होगा। देखिए दोनों के जो साइड का रेशियो क्या होगा इक्वल होगा, मतलब अट्ठाईस बटे नाइनटीन पॉइंट टू।
is equal to कितना हो जाएगा, fifty two point five by x. Simple है। तो देखिए आप चार से काटेंगे तो कितना होगा, सात चौके अट्ठाईस, ये आपका चार चौका सोलह, फोर पॉइंट एट, ठीक। अब देखिए सात से ये भी कट रहा है हमारा, सात से काट लेंगे कितना होगा, सात सते उनचास, और ये हो जाएगा आपका सात पाँच पैंतीस, ठीक है। तो एक्स का वैल्यू आपका आ जाएगा कितना, ये four point eight into seven point five, ठीक है। तो देखिए आप नीचे से इसे काट लीजिए, आसान हो जाएगा, ये हंड्रेड हो जाएगा, ये पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चौके सौ, ये हो जाएगा कितना बारह, मतलब बारह तिया कितना जाएगा छत्तीस, छत्तीस मीटर ऑप्शन नंबर एक में दिया है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर आठ को देखेंगे, कहा गया एक डीलर, एक डीलर है जो क्या है प्रत्येक पंखे का क्रय मूल्य कितना है, दो हजार रुपया रखता है, उन्हें बेचना चाहता है, उसे पंखे पर बीस प्रतिशत की छूट देने के बाद बीस प्रतिशत की लाभ होती है, तो अंकित मूल्य निकालना है। देखिए कोई दो हजार का सामान है, क्रय मूल्य इसका दो हजार रुपया है, इसको बीस परसेंट लाभ के लिए कितना बेचना पड़ेगा, छह बट्टे पाँच में, मतलब इसको बेचना पड़ेगा आपको चौबीस सौ में बेचना पड़ेगा इसको, ठीक है। ये होगा इसका सेलिंग प्राइस, ठीक है, चौबीस सौ में इसको बेचना पड़ेगा। लेकिन कहा गया है ये अंकित मूल्य पे क्या है, इसको बीस प्रतिशत की छूट देती है, मतलब अंकित मूल्य अगर एक्स है तो वो कितना होगा, चार बट्टे पाँच में इज इक्वल टू कितना हो जाएगा चौबीस सौ। सिंपल है, इसको सॉल्व कीजिए कितना हो जाएगा छह सौ और इंटू पाँच सौ मतलब तीन हजार, ऑप्शन नंबर एक आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन में कहा गया है एक मोटर बोट की चाल जल की धारा के चाल का अनुपात दिया है इकतीस अनुपात छह। कहा मोटर बोट एक बिंदु से शुरू होती है और चार घंटे दस मिनट में धारा के अनुदिश मतलब धारा के दिशा में एक निश्चित दूरी तय करती है। तो यहाँ से आप दूरी निकाल सकते हैं, दूरी कितना हो जाएगा, स्पीड देखिए अगर धारा का दिशा में जा रहा है, धारा के अनुदिश जा रहा है तो कितना होगा, बोट की चाल धारा की चाल दोनों को हम कर लेंगे, ये मतलब कितना आ जाएगा सैंतीस यूनिट आ जाएगा, मतलब इकतीस यूनिट और छह यूनिट सैंतीस यूनिट आ जाएगा। समय कितना लगाता है, चार घंटे दस मिनट, तो क्या लिखेंगे हम लोग पच्चीस बट्टे छः, है ना, चार प्लस एक बट्टे छः हो जाएगा, मतलब पच्चीस बट्टे छः, ये कितना जाएगा इसका टोटल डिस्टेंस आ गया हमारा, ठीक है। अब कहा गया मोटर बोट द्वारा अपने प्रारंभिक बिंदु पर वापस आने में लगने वाले समय निकालना है। अब देखिए धारा के अनुदिश गया है, तो अगर रिटर्न हुआ तो क्या हुआ, धारा के मतलब विपरीत दिशा में आया तो इसका स्पीड कितना आ जाएगा इकतीस माइनस छह कर लेंगे कितना होगा पच्चीस यूनिट, ठीक है। यहीं से हमें आपको टाइम निकालना है, डिस्टेंस बटे स्पीड कर लेंगे, टाइम आ जाएगा पच्चीस से पच्चीस हो जाएगा आपका कैंसिल, मतलब सैंतीस बट्टे छह घंटे इसको लगेंगे। इसको आप कन्वर्ट किए कितना, छः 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 छत्तीस पूर्णांक एक बट्टे छः, मतलब इसको आप साठ से मल्टीप्लाई कर लिए साठ मिनट में भी आ जाएगा, मतलब छः घंटा दस मिनट ऑप्शन नंबर एक में दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर दस में कहा गया है शांत जल में एक नाव की चाल 45 किलोमीटर प्रति घंटा है, जबकि नदी जो है 15 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से बह रही है। धारा के विपरीत दिशा में एक निश्चित दूरी तय करने में लगा समय धारा के दिशा में समान दूरी तय करने में लगे समय से 9 घंटे अधिक है। देखिए दूरी मान लेते हैं अगर हमारा डी है, ठीक है, तो धारा के ये क्या है, धारा के विपरीत दिशा में कितना समय लगेगा, तो दोनों के पहले डिस्टेंस बट्टे स्पीड करेंगे समय आ जाएगा हमारा। स्पीड कितना आ जाएगा, पैंतालीस माइनस तीस। ये क्या है, धारा के विपरीत दिशा में, धारा के अगर दिशा में जाएंगे तब कितना टाइम लगेगा, डी बट्टे दोनों का सम मतलब 60। और ये कितना दिया, दोनों का अंतर हमें 9 घंटे दिए हुए हैं, मतलब ये टू डी, ये इसको हम लिख सकते हैं 7, मतलब डी बट्टे साठ का वैल्यू आपको दे दिया है कितना, 9, मतलब डिस्टेंस कितना आ जाएगा 9 इंटू साठ मतलब 540। ऑप्शन नंबर 3 आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 11 में कहा गया है पिता और माता, मतलब देखिए फादर और मदर का मासिक औसत मासिक आय दे दिया है कितना, अगर हम कहें दोनों का सम कितना हो जाएगा तो 1000 रुपया हो जाएगा, सो 10,000 रुपया हो जाएगा। ठीक, आगे कहा गया है मदर और सन की औसत मासिक आय कितना है, 600 रुपया है, तो दोनों का सम कितना हो जाएगा, 12,000 रुपया हो जाएगा। ठीक, आगे कहा गया पिता मतलब फादर और सन, फादर और सन का मासिक औसत कितना दिया है, तो यह हो जाएगा कितना, 20,000 रुपया। ठीक, आगे कहा गया है पिता की मासिक आय निकालना है, तो हम कहें अगर इस सभी को जोड़ देंगे कितना होगा, 2 times of father plus mother plus son, इस सभी का औसत आयु कितना हो जाएगा आपका, ये जाएगा आपका बत्तीस दस, कितना हो जाएगा, 42,000। ठीक है, तो मदर फादर और सन का औसत जो आयु, ये इनकम कितना होगा, मदर फादर और सन का ये कितना हो जाएगा, 21,000, सभी का सम। हमसे क्या कहा गया है, पिता का मासिक आय, तो पिता का मासिक कैसे निकालेंगे, मदर और सन को माइनस कर लेंगे तो पिता का मासिक आ, आ जाएगा, मतलब सभी का मासिक आय कितना है 21,000, मदर और सन का मासिक आय कितना है 12,000, इसको माइनस कर लेंगे तो आपका फादर का मासिक आय आ जाएगा कितना होगा, 21,000 माइनस 12,000 मतलब 9,000। ऑप्शन नंबर 4 आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 12 में कहा गया है एक घनाभ की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई का अनुपात दिया है दो अनुपात तीन अनुपात सॉरी एक अनुपात दो अनुपात तीन। घनाभ की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई में क्रमशः दो सौ परसेंट, तीन सौ परसेंट और तीन सौ परसेंट की वृद्धि हो जाती है तो मूल आयतन की तुलना में घनाभ के आयतन में वृद्धि क्या होगी। देखिए अगर एक यूनिट अगर घनाभ की लंबाई है एक, तो अब नया कितना हो जाएगा, अगर हम 200% की वृद्धि का मतलब क्या हो जाएगा, इसका तिगुना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 3। अगर घनाभ की चौड़ाई क्या है 2 है, अगर 300% की वृद्धि करेंगे तो कितना हो जाएगा, 2 में अगर 300% चार गुना मतलब 8 हो जाएगा। ठीक है, अगर घनाभ की ऊंचाई अगर 3 यूनिट है, 300% की वृद्धि करेंगे कितना हो जाएगा, 4 गुना मतलब 12 हो जाएगी। ठीक है, पहले कितना हो जाएगा इसका आयतन कितना होगा, पहले का आयतन तो 3 दूनी छः, छः यूनिट हुआ, लेकिन वृद्धि करने के बाद कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका 24 गुने बारह मतलब एक सौ चौवालीस गुने दो मतलब दो सौ अट्ठासी। कहा का गया है मूल आयतन की तुलना में घनाभ में कितने आयतन की वृद्धि हुई। देखिए वृद्धि कितने की हुई है तो दो सौ बेरासी के, इसके तुलना में कितना गुना हुआ, 6 से इसको डिवाइड कर लीजिए, छह चौका चौबीस, छह सते बयालीस मतलब सैंतालीस गुना पहले के आयतन में वृद्धि हुई है। ऑप्शन नंबर 2 आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 13 में कहा गया है एक वृत्त के केंद्र से 40 मीटर लंबी जीवा पर, देखिए एक वृत्त है, ठीक है, इसकी जीवा की लंबाई कितनी है, 40 है। 40 मीटर लंबी जीवा पर एक 15 मीटर का लंब खींचा जाता है। ये 15 मीटर का लंब है, कहा गया वृत्त का व्यास, मतलब ये आपको निकालना है, ये निकालना है। देखिए राइट एंगल ट्रायंगल है, ये अगर पूरा 20 है, सॉरी 40 है, तो ये आपको कितना हो जाएगा, 20 हो जाएगा। तो ये हो गया 20, ये हो गया 15, ठीक है, ये आपको निकालना है। तो ये कितना हो जाएगा, रूट अंडर 15 का स्क्वायर 225 प्लस 20 का स्क्वायर कितना हो जाएगा आपका 400, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा आपको, ये 625, 625 को निकालेंगे कितना हो जाएगा 25, ये हो जाएगा आपका त्रिज्या कितना हो जाएगा 25। अगर त्रिज्या 25 है तो व्यास कितना होगा इसका डबल, मतलब 25 दूनी 50, ऑप्शन नंबर 1 आपका। देखिए 15 में कहा गया है निम्न जो पाई चार्ट दिया है जो कक्षा 12 के section A B C D E में उपस्थित और उत्तीर्ण छात्रों की संख्या के डाटा को दर्शाता है। ठीक, कहा गया है सेक्शन ई में परीक्षा में उपस्थित छात्रों का प्रतिशत क्या है। ये देखिए सिंपल है, ई में देखिए छात्र उपस्थित छात्र, देखिए ई में कितना है, देखिए ई कितना डिग्री बना रहा है 58 डिग्री, मतलब 58 डिग्री ये इसको प्रतिशत में कन्वर्ट करना है। तो आपको पता है 360 डिग्री इज इक्वल टू होता है कितना 100%, या फिर इसको ऐसे लिखिए 100% बटे 360 इंटू 58। सिंपल है, अब इसको कैलकुलेट कीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। ये जीरो जीरो हो जाएगा कैंसिल, ये हो जाएगा आपका 29, ये हो जाएगा 5 और ये हो जाएगा आपका 4 से काटे हैं तो 9। सिंपल है, मतलब कितना हो जाएगा 145 बटे 9, ठीक है, सोलह नौ एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस एक दस, sixteen point one option number 3 में आपको दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 16 को देखिए, बहुत ही शानदार सवाल है, मतलब बहुत ही इजी सवाल है। ये कितना हो जाएगा 1 प्लस 1 मतलब 2 आपका आंसर आएगा। 1 प्लस 1 कैसे आएगा, देखिए कॉस 41 है, अगर नीचे वाले को हम चेंज करें कितना लिख सकते हैं, साइन 90 डिग्री माइनस 49 को क्या लिखेंगे कॉस 41। सिंपल है, या फिर ऐसे बोले अगर साइन कॉस दिया है दोनों एंगल का सम 90 डिग्री होता है, इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, दोनों सिमिलर हो जाएगा, दोनों कट के 1 हो जाएगा, मतलब ये भी 1 तो ये भी 1, मतलब 1 प्लस 1 यानी क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 17 को देखिए, कहा गया है राम 36 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से गाड़ी चलाता है, लेकिन प्रत्येक 10 किलोमीटर के अंत में पेय पीने के लिए 5 मिनट क्या है वह रुकता है। मतलब 10 किलोमीटर ट्रेवल करता है, फिर क्या होता है 5 मिनट के लिए स्टॉपेज रहता है। कहा गया है राम ज्ञात करें कि राम को चौरासी किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगेगा। अगर हम ये कहें कि हर एक दस मिनट 10 किलोमीटर चलने के बाद ये रुक जाता है 5 मिनट, कितना, कितना बार स्टॉपेज होगा इसका चौरासी किलोमीटर डिस्टेंस के लिए, तो 8 बार क्या हो जाएगा टोटल इसका स्टॉपेज हो जा होगा। 8 बार अगर स्टॉपेज है तो एक स्टॉपेज पे 5 मिनट लगता है, टोटल कितना टाइम लगेगा इसको, एक्स्ट्रा टाइम लगेगा कितना, 40 मिनट। ठीक है, अब कहें हम चौवालीस चौरासी किलोमीटर को दूरी तय करने में कितना समय लगेगा बिना रुके हुए, तो चौरासी बट्टे छत्तीस इतना का मिनट घंटे का समय लगेगा। डिवाइड कर लीजिए कितना जाएगा, बारह सत्ते चौरासी, बारह तिया छत्तीस, ठीक है, और 40 मिनट एक्स्ट्रा ये रुका है, 40 मिनट ऐड कर देंगे, इसको हम 60 से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो आपको मिनट में आ जाएगा, मिनट में ही ऑप्शन में दिया है। तो ये कितना जाएगा आपको, ये हो जाएगा आपका 20, 140 प्लस 40 कितना जाएगा 180 मिनट टोटल लगेंगे इस डिस्टेंस को कवर करने में। क्वेश्चन नंबर 18 में देखिए सिंप्लीफिकेशन का सवाल है, कहा गया है 0.08 प्लस इतना, देखिए तो पहले आप ब्रैकेट वाले को सॉल्व कीजिए, देखिए इसको आप सॉल्व करने की कोशिश कीजिए कितना हो जाएगा आपका 12.5, ये कितना जाएगा आपको इलेवन ट्वेल्व पॉइंट फोर, मतलब ट्वेल्व पॉइंट फाइव में से ट्वेल्व पॉइंट फोर माइनस कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट वन। अब देखिए ये भी क्या होगा माइनस में, तो देखिए four point nine minus zero point one कितना हो जाएगा, फाइव, माइनस का फाइव, मतलब थ्री पॉइंट फाइव माइनस फाइव करेंगे कितना हो जाएगा, माइनस वन पॉइंट फाइव, और बाहर माइनस माइनस जगह प्लस जीरो पॉइंट जीरो एट, ये कितना हो जाएगा आपका one point five eight, one point five eight option number तीन में करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस में देखिए सिंप्लीफिकेशन का मतलब बहुत ही ईजी सवाल है। कहा गया एक्स माइनस वन बटे एक्स का वैल्यू सिक्स दिया हुआ है, तो निकालना है आपको एक्स स्क्वायर माइनस वन बटे एक्स स्क्वायर का वैल्यू। सिंपल है, इसको ऐसे लिख लीजिए आप, या फिर डायरेक्ट फार्मूला से भी निकाल सकते हैं। तो आपको यहाँ एक्स प्लस वन बटे एक्स स्क्वायर का वैल्यू निकालना पड़ेगा, क्या जाएगा आपका ये एक्स प्लस वन बटे एक्स वैल्यू कितना हो जाएगा, रूट अंडर छत्तीस माइनस छत्तीस, सॉरी यहाँ माइनस है तो आपको क्या जाएगा प्लस, मतलब चार प्लस, मतलब ये कितना रूट अंडर चालीस, और एक्स माइनस वन वैल्यू का दिया है आपको छः, मतलब चार बाहर निकालेंगे कितना होगा दो रूट अंडर टेन इंटू छः, मतलब बारह रूट अंडर टेन, बारह रूट अंडर टेन ऑप्शन नंबर तीन में दिया है। क्वेश्चन नंबर बीस में कहा गया है ये संख्या दी, इसमें कहा गया कौन सी संख्या तैंतीस से विभाजित है। तैंतीस से विभाजित के लिए क्या रूल है, ग्यारह इंटू तीन, मतलब संख्या ग्यारह से विभाजित होना चाहिए और तीन से भी विभाजित होना चाहिए। मतलब देख लीजिए कौन कौन संख्या तीन से विभाजित है और कौन कौन संख्या ग्यारह से विभाजित है। ग्यारह से विभाजित के लिए क्या होगा, सम प्लेस का सम मतलब इवेन प्लेस का सम और ऑड प्लेस का सम, दोनों का डिफरेंस क्या हो, या तो जीरो हो या फिर इलेवन हो। आप चेक कर लीजिए ऑप्शन को, इस तरह के सवाल बहुत ही आसान है, अपने से खुद से सॉल्व कीजिए। क्वेश्चन नंबर इक्कीस में कहा गया है एक ट्रायंगल एबीसी में, देखिए ट्रायंगल एबीसी पहले ड्रॉ करना पड़ेगा हमें। देखिए ए बी सी ट्रायंगल है, कहा गया है डीई जो है बीसी के पैरेलल है, डी क्या है एबी पे पॉइंट है। देखिए डी डी क्या है एबी पे पॉइंट है और ई क्या है एसी पे पॉइंट है, डी और ई क्या है, डी और बीसी क्या है पैरेलल दिया गया है। कहा गया यदि डीई एबीसी के क्षेत्रफल को दो बराबर भाग में विभाजित, विभाजित करता है तो डीबी रेशियो एबी निम्नलिखित में से किसके बराबर होगा। मतलब अगर क्षेत्रफल इसका एक है तो ये भी कितना होगा आपका एक ही होगा। तो पूरे का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा एबीसी का क्षेत्रफल, अगर हम अगर दो यूनिट है तो ये दोनों क्या होगा एक एक यूनिट होगा। कहा गया देखिए डीबी का रेशियो, देखिए A D E triangle A D E similar किसके होंगे ट्रायंगल एबीसी के, ठीक है, क्योंकि देखिए ये साइड ये साइड क्या होगा इक्वल होगा और ये साइड दोनों में कॉमन ही, एंगल कॉमन ही है। तो सिमिलर होगा तो क्या होगा क्षेत्रफल का जो रेशियो होगा, मतलब देखिए साइड के स्क्वायर का रेशियो क्या होगा, देखिए एडी बट्टे अगर हम कहें एडी बट्टे ए बी का स्क्वायर क्या होगा, दोनों के क्षेत्रफल के स्क्वायर के सॉरी क्षेत्रफल के रेशियो के इक्वल होगा। देखिए एडी का रेशियो कितना क्षेत्रफल कितना है एक, और एबीसी का रेशियो कितना हो जाएगा क्षेत्रफल दो हो जाएगा। हमें क्या निकालना है डीबी, तो डीबी कैसे आएगा हमारा, तो देखिए अगर हम कहें एडी रेशियो ए बी कितना हो जाएगा वन बट्टे रूट अंडर टू स्क्वायर भेज देंगे उधर, तो हमें निकालना क्या है डीबी, तो डीबी कैसे आएगा, हमें एडी है, अगर ए बी में से एडी करना पड़ेगा मतलब इधर वन माइनस कर लीजिए, इधर भी क्या होगा वन माइनस कर लेते हैं, तो कितना हो जाएगा A B minus A D, अगर ए बी एलसीएम होगा तो A D minus A B, A D minus A D करेंगे तो क्या जाएगा हमारा डीबी आ जाएगा, मतलब डीबी बट्टे A B is equal to कितना जाएगा।
is equal to आपका जाएगा root under two minus one बट्टे रूट अंडर टू। देखिए ये हो जाएगा रूट अंडर टू इधर एलसीएम, तो root under two minus one बट्टे रूट अंडर टू होगा, root under two minus one ratio root under two होगा, जो कि ऑप्शन नंबर एक में दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर बाईस को देखेंगे, कहा गया है पाइप ए टंकी को बारह मिनट में, मतलब पाइप ए है टंकी को बारह मिनट में भरता है, जबकि पाइप बी है उसको अठारह मिनट में भर सकता है, जबकि पाइप सी है पूरी भरी हुई टंकी को छत्तीस मिनट में खाली कर देता है, मतलब ये खाली करने वाला टंकी मतलब पाइप है। यदि सभी पाइप को एक साथ खोला जाता है तो टंकी पूरी तरह भरने में कितना समय लगेगा। देखिए तीनों का सीधा करना है आपको, एलसीएम मतलब बहत्तर हो जाएगा आपका एलसीएम, ये हो जाएगा छः, ये हो जाएगा चार और ये हो जाएगा आपका दो। ठीक है, उसे आप इसको आप सॉल्व कीजिए, मतलब देखिए छः चार दस माइनस ये कितना हो जाएगा दो, मतलब आठ यूनिट क्या हो जाएगा इसका एफिशिएंसी होगा तीनों की। दो माइनस करना पड़ेगा, क्या है दो खाली करने वाले हैं, मतलब टोटल समय कितना लगेगा बहत्तर बट्टे आठ मतलब नौ। ठीक है, तो नौ यूनिट मतलब नौ मिनट का समय लगेगा टंकी को पूरी तरह से भरने में। देखिए अगला सवाल है sec square A minus tan square A equal to one होता है, डायरेक्ट फार्मूला से पूछ लिया गया है। क्वेश्चन नंबर आठ प्रतिशत की साधारण ब्याज दर पर निवेश की गई तीस हजार की राशि कितने वर्ष में अड़तीस हजार चार सौ हो जाएगी। सिंपल फार्मूला ही अप्लाई कर लीजिए। तीस हजार की राशि है, आठ प्रतिशत साधारण ब्याज है, टी समय है बट्टे hundred is equal to interest कितना आ जाएगा आठ हजार चार सौ। ठीक है, देखिए एक जीरो से दो जीरो कैंसिल, ये दो जीरो से दो जीरो आपका हो जाएगा, दो जीरो से दो जीरो हो जाएगा आपका कैंसिल, ये कर जाएगा आपका अट्ठाईस बार में, मतलब टाइम कितना जाएगा आपका अट्ठाईस बट्टे आठ, मतलब सात चौका अट्ठाईस, चार दूनी मतलब सात बट्टे दो मतलब तीन पॉइंट पाँच। अगला आखिरी सवाल है, कहा गया ABC similar to triangle P Q R, क्षेत्रफल एबीसी का दिया है और क्षेत्रफल पी क्यू आर का दिया हुआ है, तो बीसी का देखिए अगर क्षेत्रफल का रेशियो क्या होगा, साइड के रेशियो के स्क्वायर के इक्वल होगा, मतलब एबीसी का क्षेत्रफल कितना दिया है आपका ये सोलह बट्टे पच्चीस इज इक्वल टू क्या जाएगा बीसी, बीसी मतलब बीस बट यहाँ पे तब क्या जाएगा क्यू आर, क्यू आर क्या हमें निकालना है, एक्स इसका होल स्क्वायर क्या होगा बराबर ही चल जाएगा रूट में, मतलब चार बट्टे पाँच इज इक्वल टू बीस बट्टे एक्स, मतलब एक्स की वैल्यू कितना जाएगा चार पाँच सॉरी पाँच पाँच कितना हो जाएगा पच्चीस, ऑप्शन नंबर चार में दिया है। इस तरह से आपके टोटल पच्चीस के पच्चीस सवाल कंप्लीट हुए। उम्मीद करते हैं आप लोगों को सारे सवाल समझ में आए होंगे। अगर समझ में आया तो वीडियो को लाइक कर दिए, चैनल को अवश्य ही सब्सक्राइब कर ले। वीडियो देखने के लिए।